ओके, हेलो चैटर्स, माई नेम इस जोईट एंड यूर वाचिंग रस्ल चैटर्स और गैस वीडियो के शुरुआत ही सब से वहले हम लोग कर लेते हैं ड्रू मैकिंटायर और जिंदर महाल के एक पॉसिबल फ्यूट से अब आपको पता है जब से ड्रू मैकिंटायर चैंपिन बने हैं जिंदर महाल एक ऐसा नाम सामने आ रहा है अपने रिटन के बाद से इवन उससे पहले से भी कि अगर वो चैलेंजर बनते हैं ड्रू मैकिंटायर के तो इनकी जो फ्यूट है वो काफ़ ज़्यदा इंटरस्टिंग हो सकती है तो गैस जब यही वाला सवाल ड्रू मैकिंटायर से पूछा जाता है तो गैस उनका जो यहाँ आपर टेक था वो थोड़ सा डिफरेंट था उन्होंने कहा कि पहले मैं अपने आपको अच्छे से बिल्ड करना चाहता हूँ इंटरस्टिट है क्योंकि ड्रू मैकिंटायर ने यह का कि जब मैं 15 साल का था तो उस समय इंडी वर्ल्ड के अंदर जो है AJ Styles काफ़ी ज़्यदा पॉबलर थे और मिरको लगता था कि मैं AJ Styles की तरह बनूगा लेकिन जैसे जैसे मेरी उम्री बढ़ी तो भाई अब यह चीज़ क्लियर होगी हमको मनी था बैंक पेपर हूँ के बाद लेकिन जिंदर महाल के बारे में ड्रू मैकिंटायर ने यह भी कहते हुए क्लियर कहा कि देखो हम दोने की बीच हिस्ट्री है तो definitely हम दोने की बीच अगर कुछ स्टोर लान के अंदर दिखता है तो व रूसेफ का बहुत बड़ा नाम है अब जरूर आप लोग सोचे होगी कि रूसेफ क्या करने वाले वह कौन सी कंपनी में जाएंगे कौन से प्रमोशन में जाएंगे लेकिन गाइस एक बहुत इडिफ्रनेट पात इस समय रूसेफ ने चुना हुआ है और वैसे भी आपको उनको इस बात से ज्यादा फर्क पढ़ता भी निया कि उनके साथ क्या हुआ है वो तो भाई घर पर मजे लेंगे और गाइस लाना उनके साथ थी वहाँ पर हाले की वीडियो में नहीं नहीं देखी लेकिन गाइस लाना उनके आसपास ही दी तो रिलेशनशिप उनकी अच् मुझे आप लोग कॉमेंट करके ज़रूर बता सकते हो अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं और गाइस जूड़ी है रोमन रेंज है अब आपको पता इस समय क्या कहानी पकरी है रोमन रेंज से और डबल लबली के बीच इक्जैक्ली क्या सिच्वेशन है दो नहीं था कि TMZ के सांथ रोमन रेंज का इंटर्वी हुआ है तो वह डबल लबली के कहने पर गूंतर नहीं था यानि तरीके से रोमन रेंज और यह चाहती थी वह इस चीज को अपने फैंस को बता हैं ताकि उस चीज के लिए फैंस और भी ज्यादा ट्यून हो तो मतलब समझ में ह यह कि WWE television के ओपर Roman Reigns को mention नहीं करना चाहती अब उनका वो कौन सा reason यह तो जब Vince McMahon सामने से बताएंगे तब ही हमको पता चलेगा लेकिन जगर बात हो social media की यह फिर WWE को Roman Reigns को कोई चीज प्रमोट करवानी हो तो गया still WWE Roman Reigns के साथ touch में है अब हो सकता है कि WWE का Roman Reigns के साथ touch में होना और Vince McMahon का Roman Reigns के साथ touch में होना दोनों अलगे things हो क्योंकि आपको पता है भले ही company के मालिक है Vince McMahon लेकिन ऐसा नहीं है कि सारी चीज़े WWE और Roman Reigns से जुड़ी है बीच में Vince McMahon का interference ज़रूर है तो भाई ये तो एक mystery रहने वाली है तब तक कि आखिर क्या पकर रहा है Roman Reigns और Vince McMahon की बीच और बात रही आगे हम क्या expect कर सकते तो guys अगर मैं आपसे होंगे description में आपको link मिल जाएगा Roman Reigns की recent जो interview वाली वीडियो है आप लोग उसको जाकर देख सकते हैं वहाँ पर आपको काफी सारी new updates पता जरूर लगेंगी और guys इसी के साथ हम लोग बढ़ते हैं हमारी action final story की तरफ और guys ये जुड़ी है इस बात से कि guys हमको क्या money in the bank pay-per-view के अंदर surprise cash in देखने को मिलेगा अब आपको पता है जब money in the bank pay-per-view के अंदर दो briefcase वाले matches होते हैं जैसे पहले Ross Macdon के अलग-अलग होते थे और हम लोग recently देखते हैं कि men's and women's वालग है तो WWE ये consider करने में बिल्कुल भी पीछे नहीं रहती कि वो एक briefcase केस को उसी दिन cash in करवा दे ताकि वो fans के लिए surprising moment हो और वो एक briefcase को बचा ले ताकि आगे जाकर कभी WWE किसी अच्छी store line के अंदर उसका use कर सके बड़ गाइस इस बार जो scene है cash in करने का surprise cash in करने का वो थोड़ा सा जीब हो सकता क्योंकि इसके regarding एक बहुत बड़ी update आई है और guys वो यह है कि आपको पूरे money in the bank pay-per-view के दोरान men's and women's ladder match देखने को मिलेगा मतलब अगर आप यह सोचे हो कि भाई मैं तो late उठूँगा और last मों शायद main event होगा तब ही जाकर मैं match को देख लूँगा तो शायद guys आपकी यह गलती हो सकती है अब यह confirm नहीं है लेकिन guys ऐसी updates आ रहे हैं कि WWE पूरे money in the bank pay-per-view के दोरान हमको छोटी-छोटी पूरी match से clips दिखाएगी कि अब ladder match के अंदर क्या हो रहा है तब क्या हो रहा है यानि match इसके बीच बीच में और जो ending होगी यानि कि जो conclusion होगा guys वो हमको देखने को मिलेगा बिल्कुल end में जाकर तो इसका मतलब कि पूरे pay-per-view के दोरान guys ऐसा हो सकता है कि आपको पूरा ladder match देखने को मिले चोटी-चोटी clips और end में जाकर आपको दिखाया जाए पूरा match अब अगर match ही end में है तो guys ऐसे में यहाँ पर surprise cash-in का कोई सवाल बनता नहीं है क्योंकि cash-in तो हो सकता है तब जब championship का match ladder match के बाद हो और guys ww plan कर रही है कि जो ladder match इसको main event के अंदर डाला जाए तो guys ऐसे में आपर उस pay-per-view के दिन cash-in करने की possibility बहुत ही जादा कम हो जाती है अब ww घुमा फिर आगे सीन तो कोई भी लगाई सकती है लेकिन इस बार जो cash-in करने की surprise cash-in करने की possibility पे-per-view के अंदर ही वो guys थोड़ी सी आपर कम नजर आ रही है बट still guys मुझे ऐसा लगता है कि पे-per-view के अंदर खोदी इतना unique match है कि यहाँ पर हमको शायद इतने surprises देखने को मिल चाहेंगे कि हमको बाकी और कोई surprise की जरूरत नहीं पड़ीगे I hope, ww ने इन ladder matches के अंदर जरूर कोज अच्छा book किया होगा